आज मैं एक और न्यू रेसीपी लेकिया हूँ तो आज मैं बहुत इस्पेसल जटपड़ और मज़ेदार सा वेज अचार बनाऊंगी वो भी इंस्टन और मेरी मम्मी की स्टाइल में यह अचार दस मिनिट में बनके रेडी होगा और आप लोग इस अचार को फॉरन बनाए और फॉरन खाए तो रेसीपी स्टार्ट करने से पहला जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजी लाइक कीजी और सेट कीजी तो चलिए रेसीपी की तरफ चलिए इंस्टन अचार बनाना स्टार्ट करते हैं तो इंस्टन अचार बनानी के लिए यहां पर तीन वेजिस हम यूज करेंगे तो इसमें सिर्फ तीन वेजिस हम यूज करते ह तो ये मेरे मममी के स्टाइल तो ये मैं ने चरम के साथ भी कर लो तो यह मैंने सब्सक्राइब यह मेडियम साइस की ज़्याइब लें आप लोग गज़ने आप लोग ना ज्यादा बनाने आप लोग कॉंटेडि बढ़ा सकते हैं केप्सी कम केप्स करा तो हुआ निकाल दी तो यहां का जो वाइट पाड़ बंगाने कर दी थी और इस अच्छी तरह से मैंने वास करके इसको क्लीन कर ली पानी नहीं होना चाहिए अचल में ड्राइए पानी होएगा तो अचल खराब हो जाएगा इसलिए में दोके पिला सब कि तरह से पोछ करते हैं तो यहां का मैनि निक निकाल दी हूं और फिर यहां पर यह करेंगे इस करेंगे तो आप लोगों कि दिखाती हुं थिक है को चलिए कुछ State ये कुछृ क्लिन करना है या में यूज करना य है हुआ बहुत य नहीं करना है कि और य हमारे ग़र में सब को बहुत पसंद आता है इस दुद्धी करना Hepo तो इस तरह से मचार बना लीजी बना कर अभी खा सकते हैं तो अम जब धहीं की कड़ी दाल सब बनाते हैं तो तब यह इसके साथ आम इंजय करें तो बहुत ही अच्छा लगता है यह खाने में कि देखि आफ इसका सकें मचा हैं बीजे हम इस तरह से थोड़ा कट कड़े इसके करस्ट करतें इस तरह से हिए यह करना हो थोड़ी इस के साइस करना है हम पिर इसे इस तरह से कट करके या में इसे बारिक बारी कट करना है लंबी स्लाइज में बारी कट करना है इसे हमें इस तरह से हमें करेट की लंबाई की साइज इस तरह से आमें चाहिए देखिए इस तरह से हम रखेंगे तो यह पूरा में कट करके आप लोगों को दिखाती इस तरह से इस तरह से लंबाई में आपक चाहिए, इस तरह से इससे साइट पे रखते हैं, फिर कैप्सी कम इने कट कर दिखाते हैं, आपको, इससे हम साइट पे रहें चलिए अभी में कैप से कम कट करते हैं अभी कैप से कम को भी आमें इस जो केरेट के लंबाई में कट किया नहीं इस तरह से आमें कट करना है कर लगाना है लंबाई में आ से ऐसा आपफिय में आपेलोगं की से कर सनदे आरे और किक कर सकते हैं लगता है बहुत ही लंबा है तो इस तरह से कट कर सकते हो देखें इस तरह से कट कर सकते हैं ठीक है आप लोग इस तरह से में कट करके यह दिखा दिए कर दिखें इसे इस तरह कट करीं आप लोग देखिए एक केपसी करं से किती सारी कंट सकती द बढ़ गई ले आप लोग आपके इस तरह से सब्सक्राइब форм violently then it's only lahm 2 कि उस्टाइब करते इसका जो शाइड का पाट राखाएं ये नीची आमें अब इस से वी इस तरह से गैट के LIN कट करेंगे और बीच का भी कट करेंगे पाड को हम कट कर लेंगे पाड में यूज नहीं करना है हमें इस तरह से चाहिए तो हम सब को इस तरह से बीच निकाल लेंगे इस तरह से दो इससे में किया फिर इस तरह से यह बीच का हमें रिमूफ करना है करो इस तरह से रिमुव करेंगे फिर इसे भी लंगाई में हमें कट करना है क्योंकि बीच वेला पाड नहीं बीच वेला पाड अचाड में तुम जल्दी थारा बने के चांग सिस होते हैं इसलिए बीच वेला पाड ईस्विज में उसलिए करना है खाली बीच का निकाल के इस तरह से हमें कट करना है कि हम इसे ड्राइ अचार बनाएंगे रहां देखे इस तरह से कट करेंगे इस तरह इसे लंबाई में कट करना है हमें करते हैं देखें यह फिए इस तरह लंबाई में कट और जी इस तरह से आफ आधा में बटा थे क्या कर्या हूं कि इसे कट करके में इसे निकाल के रेडी का रहे हुँ अभी आप आप यहां अचार का मसाला बनाना प्रिपार करती तुम्हा आप लोग को दिखाती हुमें क्या मसाला यूज करता हुआ आपनों मेरे साथ मेरी वीडियो को एंड तक देखिए तो आप लोगों यह अचार समझ मेंगा बहुत ही डिलिसेज बनता है आप लोग बिलकोल भी मिस्क ने करना फूल वॉच कीजिए चली अचार का मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हम यह फखा धनिया है यह हम लेंगे यह चार टेबल स्पून है यह में इसमें इसे हमें रोज करना है अब इसे हमें मेडियम फ्लेम पे इसे रोज करेंगे हम फास नहीं करेंगे अगर जल जाएगा तो यह चार पूड़ा कड़वा हो जाएगा इसलिए इसे मेडियम लोग फ्लेम पे ही हमें इसे रोज करना है यह रोज करके हमें इसे थंडा होने देंगे इसे दर दरा ग्रा अब इसे हम थंडा होने देते हैं तो आपके जब तरह मसाला प्रीपेर करेंगे तो अच्छा गरम जाएंगा तो और अच्छा गरम करना है तो आपके इसे अच्छा गरम आने देंगे हम चलिए अभी थंडा हो गया है अभी आम इसे ग्रैंड कर लेते हैं चलिए अभी यह मिक्षर में आम इसे एड करते हैं अभी इसे दरदरा पीसेंगे इदम पाउडर ने बनाएंगे ठीक है इस तरह से आमें चाहिए इसका पाउडर चलिए अभी अच्छा रवाना ना स्टार्ट करते हैं यह जो वेजिस है यह सब तीनु वेजिस को इसमें एड करेंगे बाउल में आप प्लास्टिक में एड करना क्या हम गराम ओ yap डालेंगे न इसमें तो प्लास्टिक का जो बाउले हो जल ना जाए इसलिए अईसा ही तांज का बाउली लेना आप लोग और इसमें एड करना क्योंकि आम इसमें गरम ओयल एट करना है अब इसे अच्छे से मिक्स कर लिजी तो वेजिस को इस तरह से अब इसमें हम सॉल्ट एट करेंगे सॉल्ट अब आपके टेस्ट के साब से लेना हाफ टीस्पून अल्दी यह ग्रिन चीली पेस्ट है यह तीन चार मैंने ग्रिन चीली लिती इसे मैंने ग्रांड कर ली आप लोग अब पेस्ट हो ग्रिन चीली कर तो आप लोगो एट कर लेना मैंने ग्रिन चीली को पीस कर ले इसमें ग्रांड करी हूं और इसमें एट यह वन टेबल स्पून है यह ग्रीन चिली अभी अमने जो धन्या प्रिपेड किया ना रोज करके यह हम डालेंगे वन टू थ्री फो फो टेबल स्पून में एड करी हूं और थोड़ा एड कर देते हैं मिंस फाइव टेबल स्पून आप लोगे जो धन्या है यह रोज के उसको स्टोर करके भी आप लोग कर रख सकते हैं कोई भी अपन वराइटी बनाए या कोई भी रैसिपी तो इसमें यूज होता है तो इसे में स्टोर करके साइट पे रखोंगी तो यह मिक्स कर लेंगे अब इन सबको अच्छी तरह से फीस में हम गरम ओल एट करेंगे यह और रेड़ी हमारा अचार बनके रेड़ी हो चुका है अभी इसे फीस में ओल एट करना है हमें अब इसमें ओल एट करेंगे गरम ओल इसे चार से पांच टेबल स्पून ओल होएंगा अभी आम देख लेते हैं अगर जरूद पढ़ेंगे तो ओल एट करेंगे अब इसे मिक्स कर लेते फिर देखते हमें ओल और एट करने की जरूद है के नहीं अगर जरूद पढ़ेंगे तो अईसे ही रिन देंगे और आपको यह जो धनिया है ना वह भी आप लोगों को कम लगता है तो आप लोग एट कर सकते हो मुझे तो सही लग रहा है अगर कितनी होएंगे ना उसके साब से आप लोग धनिया एट करना ठीक है मैंने तो फाइफ टेबल स्पून एट करी थी आप लोग आपका कॉंटेडी बढ़ा सकते हो कम ज्यादा देखे अभी में और दो तिन टेबल स्पून और एट कर देती हूं मुझे और थोड़ा कम लग है दो तिन बस देखें हमें बस इतना ही चाहिए अभी हमारा यह अचार इंस्टन अचार बनके रेडी हो चुका है आप लोग इसे डाल कड़ी जब खाए तो इसके साथ इंजय करें बहुत ही मजा आता है आप लोग भी बनाई है और इंजय करें किजिए बहुत यम्मी यम्मी बनता है यह देखें बस ज्यादा ओल अभी आटने करेंगे इसमें बहुत है आप लोग देखें इदर कितना ओल है इस तरह यहां पर बस अभी और ओल आट नहीं करेंगी यह इतना ही बहुत हो गया ओल मैंने यहां पर 5-7-6 टेबल स्पून म आप लोग देख लेना आपके इसाब से ओके अमारा चारे बनके रेडी हो चुका है अब इसकी प्लेटिंग करते हैं आपको दिखाते हैं देखिए कितना जबर्जस्त बना है और इत्म डिलीशियस है में तो अभी खाने बेढ़ जाओ इतना यमी यमी है आप लोग बिल आप लोग जरूर ट्राइ किजिए बहुत ही जिलीशियस बनता है और आप लोगे इसे चार से पांस दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हो ज्यादा टाइम ने रख सकते सिफ चार से पांस दिन तक इसे आ आप लोग भी इस अचार को बनाएए खाएए और इंजय कीजिए और आपकी फ्रेंड्स फैमिली में मेरी ये वीडियो सेर कीजिए अप में एक और न्यू रेसिपी के साथ आजिर होगी तक तक के लिए लिए लाफीज थेंक्स पर वाके लिए